वेलकम टू माई चाइनल जीके करेंट पर सरकल सियार पे पैरमेडिकल स्टाफ हो या कोई भी एक्जाम कमप्रेटिक एक्जाम का हो जिसमें पी एच वैल्यू काफी इंपॉर्टेंट रहता है पी एच वैल्यू एक से दो कोशन काफी पूछे जाते हैं इस एक्जाम के भी इंपॉर्टेंट है इस कोशन को पूरा वीडियो लास तक देखे काफी इंपॉर्टेंट पी एच वैल्यू को कलेट किया हूँ इससे पहले अगर मेरे चैनल जीके करेंट टैपर सरकल पर पहली वर बिजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल अकन को प्रेस करके औल पर क्लिक कर दे ताकि इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए अगर मेरे टेलीकराम चैनल से नहीं जूरे है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जूर सकते हैं और सफाई करमचारी से अगर फॉर्म भड़े तो जिसका ट्रेट को सन चाहिए तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाए प्लेटर वीडियो उसमें आपको पूरा सफाई करमचारी के जितने भी कोस्टन से सभी मिल जाएंगे वीडियो तो आज कप है को स्टार्ट करते हैं जो की दिया हुआ है पी एच वैल्यू को कलेक्ट किया हूँ तो पहला यहां पे सब्स्टेंस दिया हुआ है और पी एच वैल्यू दिया हुआ है तो पहला नंबर प्योर वाटर सुद्ध वाटर सुद्ध पानी का पी एच वैल्यू कितना होता है तो सुद्ध वाटर का पी एच वैल्यू साथ होता है उसके बाद हुमन ब्लड यानि मनुस्य का रक्त का पी एच वैल्यू कितना होता है तो यहां important है pure water भी पुछे जा चुगे का पि जी वाटर उसके बाद है सी वाटर का pH वैलू कितना होता है तो सी वाटर जो समूंद्र का जो पानी होता है उसका pH वैलू होता है 7.5 से लेकर 8.4 तक यानि 7.5 से लेकर 8.4 के बीच में समूंद्र के पानी का pH value होता है उसके बाद दिया हुआ है अमुनिया का pH value दिया हुआ है 10.6 से लेकर 11.6 के बीच में इसका pH value रहता है काफी इंपोर्टेंट pH value है milk का pH value देखिए milk जो दूदा का pH value होता है pH मान ओ 6.5 से लेकर 6.7 के बीच में इसका pH value रहता है दूद का उसके बाद normal rain साधारन जो बारिस थोड़ा मुड़ा जो होता है normal rain जो की 75.6 से लेकर 6 तक इसका value रहता है उसके बाद next question है यहां पे दिया हुआ इसीड का pH value दिया acid rain जो अमलिय वर्षा होता है उसका दिया दिया हुआ pH value दो से लेकर 5.6 के बीच में इसका pH value रहता है उसके बाद human urine human urine human urine मनुष्ट का जो त्रासे जैनी urine होता है उसके बाद next दिया हुआ है black coffee black coffee का pH value पांच ही रहता है जो काला कॉफी रहता है उसका उसके बाद next दिया हुआ है यहां पे next beer बीच जो होता है alcoholic 5% उसमें रहता है जिसमें beer जिसको बोलते है वह 4.5 के बीच में ही आपका pH value रहता है wines दारू जितने भी सराब होते है उसका pH value 2.8 से लेकर 3.8 के बीच में रहता है इसका difference रहता है उसके बाद vinegar vinegar होता है उसमें आपका 2.9 होता है only शिर्फ लास्ट इस वीडियो का जो है lemon juice lemon juice जो होता है citrus juice होता है ओ 2.4 याने 2.4 इसका pH value रहता है काफी important pH value आप चाहिए तो इसे लिख सकते है और इसका PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते एक्जाम से पहले जितने भी वीडियो का PDF है मैं उस पर प्रोवाइट करवा करें तो मेरे चैनल जीके करेंट अपर सरकल को सब्सक्राइब जरूर करें और सेर भी करें वीडियो को लाइक करें अच्छा लगे तो तो चलिए नेक्स वीडियो में इसी तरह मिलते हैं और भी important important question के तरह ठैंक वाचिंग नेक्स वीडियो मिलते हैं